अस्सलामू अलेकुम बलके रोज बरोज बढ़ते हुए संगीन जराइन के हकीकी आदादों शुमार से भी आपको आगाह कर सकें। इस सब में शामिल होगा पुलिस गर्दी, करप्शन और टॉर्चर जैसे मसायल पर मबनी, पुलिस और इंतजामी अफसरान के इंट्रिव्यूज भी। सबसे पहले बात करते हैं पंजाब के सुबाई दारुल हकूमत यानि लहौर में कतल की वारदातों की। शहर में डकेती के दौरान मजाहमत पर फाइरिंग करके दो लेडी डॉक्टर समेत आठ अफरात को मौत के घाट उतार दिया गया। पुलिस में इन वारदातों के मुकद्दमाद दर्च कर लिये हैं और अपनी तफ्तीश भी जारी रखे हुए हैं। मजीद हम जानेंगे हमारे क्राइम रिपोर्टर मुदस्र नवाब की इस रिपोर्ट में। लाहौर डिफेंस A में लेडी डाक्टर खौला एमद खान को डकेती वारदात के दुरान मजामत पर फारिंग करके कतल कर दिया गया। मकतूला अपनी सहेली को मिलने के बाद वापिस घर लौट रही थी कि डाकों ने इसे आ लिया। सीसी टीवी फुटिज में देखा जा सकता है कि दो मोटसेकल सवार डाकों ने खौला को असलह की नौक पर यरगमाल बना कर लूटना चाहा। तो लेडी डाक्टर ने मजामत शुरू कर दी। मुल्जिमान ने खौला पर यके बाद दीगरे तीन फाइर किये जो इसकी मौत की वज़ा बन गए इस संगीन वारदात के बाद आईजी पंजाब ने सीसी पी और लाहूर गुला महमूर डोकर से तफसीली रिपोर्ट तलब की लाहूर पुलिस का दावा है कि पुलिस ने मुल्जिमान को गिरिफतार कर लिया है जिनकी शनाक्त मुहम्मद आयाज और मुहम्मद बिलाल के नाम से हुई दूसरी जानिब गुल्चने रावी में नामालूम अफराद की फारिंग से दो सगे भाई जांबाक हो गए रात की तारीकी में गाड़ी में मुझूद मुल्जमान ने साथ बेटे हुए दोनों भाईयों को फारिंग करके कतल कर दिया और उनकी लाशें गुल्चने रावी गुल्फिशा कालूनी तोहीद पारक के पास फैंकर फरार हो गए मकतुलीन की शनाफ मुहमद जरखान और राज मुहमद खान के नाम से हुई है जबके पुलिस ताहाल मुल्जमान गिरफतार करने में नाकाम है अलाका मकीन इस वाकिया के बाद खौफजदा है और आला पुलिस हुकाम से तहफुस की फरहामी का मुतालबा कर रहे हैं इस तरह के अगर शेहर में खत्रात और इस तरह के वारदात और सारा कुछ होता रहेगा तो शेहरी घरों से निकलना छोड़ देंगे डर के मारे वो जो है अपने घरों में क्याद होकर रहे जाएंगे पर हिरासत में ले लिया गया है इलावा अजीन नामालूम कारसवारों की फारिंग से राइवन के इलाका में सेक्रिटी गार्ड नदीम चान की वाजी हार गया और मुल्जमान ताहल फरार है शेहर का कोई भी इलाका हो ऐसी होलनाक वारदातों से महरूम नहीं कतल की एक और लर्जा खेज वारदात हर्बंस्पुरा में पेश आई जहां बड़े वेटे ने तैश में आकर सगे भाई और मा को कतल कर दिया जबके वाल्टन के एक शापिंग मॉल में डिकेती मजामत के दौरान एक शक्स सिवेर गुंदल को कतल कर दिया गया शहर में बढ़ती ही डिकेती और कतल की वारदातों में इजाफा पुलिस और दीगर कानून नाफिस करने वाले इदारों की कारकर्दगी पर सवालिया निशान है तो दूसरी तरफ ये हुकमरानों के लिए एक लमहाए फिक्रिया भी है क्यूंके आसमानों को छूती महंगाई डिकेती की वारदातों में इजाफे की सबसे बड़ी वज़ा है प्रोग्रम वारदात के लिए कैमरामेन इमरान इकबाल के साथ मुदसर नवाब लाहौर नाजरीन रिपोर्ट आपने देखी कतल की वारदातों के इलावा भी इस अफ़ते लहौर में होने वाले जराइन की फैरिस्त काफी तवील है और हम उस सब पे नजर भी डालेंगे मगर सबसे पहले वक्त हुआ है उन मजलूम और बेबस दर्खास गुजारों का जिनके हिस्से में सिर्फ सबर ही आता है हर रोज मुल्क भर के सरकारी इदारों में इनसाफ के मुतलाशी धक्के खाते नजर आते हैं बासर शक्सियात या रिश्वत के बाइस किसी के मुल्जम गिरफतार नहीं हो पाते तो किसी की जमीन पर से कब्जा ही नहीं छूट पाता हमारे क्राइम रिपोर्टर मुदसर नवाब इस वक्त एक ऐसी खुली कचहरी में मौजूद हैं जहां गरीब अवाम इनसाफ की तलाश में है इनी में मौजूद है वो 11 साला बच्ची जो दर्खास लेकर अपने वालिदैन के हमरा पहुंची है पुलिस तक जी मुदसर कहां है आप बताइएगा क्या सूरते हाल है क्या वाक्या है इस 11 साला बच्ची का यहां बिल्कुल उकाशा मैं इस वक्त जो है इकबाल टाउन डिवीजन के पुलिस स्टेशन शेरा कोड में मौजूद हूँ जहां पर जो इस डिवीजन के साज़त ने साड़ा दू कोई शिव नहीं बखाड साकती सालाई साज़त तो माख यहां अचब तुसी हैं दसों के तो अडिव बेटी जो बाजियाब हो गई है मुल्जमान पुलिस ने उनने तक कोई गिरफतार किते ने के ने किते नहीं एक प्राल्टी तो नहां पहे खा मुल्जमान को पेचानती हैं जी क्या नामे उनके एक का नामे ताज बीबी और लड़के का नाम है अनदीम यह वाक्या कैसे हुआ है कब हो और पुलिस अब क्या कर रही है यह जो पांच शे दिन डूड़ते ने भाई फिर उस बिचे वे दरास कीती फिर परचाना कीता फिर उनने पता चले अब परचा हो गया बच्ची दे बयान करवाए नहीं बच्ची दे मां साथे खलाब बयान अब कुछी निचे कार रहो दे ते अदुला नहीं किया है अच्छा तुसी दसों के जड़े मुल्जमान पार्टी और कौन कौन है ते उननों गिरफदार कीता है कि नहीं ना जगा भी ना सर मनताज ते मैवश भी भी जी ते नदीम उननने गिरफदार किया पहला कची जमा पहला ही ना किया जाना एक सवालिया निशान है जबके दूसरी जाने पुलिस यह दावे कर रही है कि हम यहां पर शेर के मुखलिफ लाकों में खुली किचेरिया लगा रहे हैं ताके लोगों को इनसाफ वराम किया जासे के लेकिन यह मतासिर इस सवाल का जवाब ढूंड मतसिर आपका बहुत शुक्रिया नाजीन आपने देखा कि यह 11 साला बच्ची एगवाकारों के चुंगल से तो भाग आई लेकिन क्या यह पुलिस के चुंगल से बच पाएगी इसे इनसाफ मिलेगा या नहीं मगर यह बात तो तह है कि हम अपने दर्खास सेग्मेंट में ऐसे मजलुमीन के लिए आवाज उठाते रहेंगे और अब बारी है लहोर में जराइम की मुक्तलिफ वारदातों के इर्थकाव की शहर में संगीन जराइम की शरा में तेजी से इजाफा होता नजर आया है कानून नाफिस करने वाले इदारे डकेती, राजनी, कतल, एकबा बराय तावान हता के नौसर बाजी के वाकियात पर भी काबू नहीं कर पा रहें। यही वज़ा है कि क्राइम का गराफ रोज बरोज बुलंद होता दिखाई देने लगा है। मैसूस होता है कि पुलिस नाके, गश्ट और कारवाईयां यह सब मिल कर भी क्राइम को कंट्रो नहीं कर पा रहें। हफते भर के क्राइम पर एक नजर इस रिपोर्ट में। इलावाजी, राइविन, काहना, न्यू काहना, ग्रीन टाउन, टाउनशिप, इलामा एकबाल टाउन, बाटापुर, मनावा, जोहर टाउन, फैक्टरी एरिया, वॉल्टन, बादामी बाग, शाद बाग, मिस्री शा, गुल्शन रावी, डी एचे, हर्बंसपुरा, नमा को वहाँ मौजूद अकेली नाजमान लड़की को बेहोश करके, घर से पांच लाख रुपे नकदी समेत, पांच तोले तलाई जेवर ले उड़े, पुलिस ने मुकदमा दर्च करके कारवाई शुरू कर दी है, काहना में निजी कंपनी के आफिसर नेरिसा एलेक्जेंडर के सिर्फ 50% के ही मुकदमाद दर्च हो पाते हैं, जबके बाकी मुदैई पुलिस स्टेशन्स के सिर्फ चक्कर ही काटते हैं इस रिपोर्ट के बाद आप लहोर में होने वाले जराइन के इजाफे का अंदाजा बहु भी लगा सकते हैं, मगर उस से पहले मैं आपकी तवज्जा मबजूल करवाना चाहूंगी उस आहम वारदार की तरफ जिसका शिकार लाखों पाकिस्तानी हैं, बलके खासकर वो पा इस रिप्टी कमिशनर लाहोर आफिस में खुली कचहरी के दौरान ओवर्सिस कमिशनर लाहोर के चेर्मेन मलक जहांगीर हुसेन ने टीसी आफिस में बेरूने मुलक मुकीम पाकिस्तानीों की जायदादों पर होने वाले कबजों के हवाले से इनकी शकाया सुनी, तरखास गुजारों की फौरी दादरसी के लिए कमिशनर अराकीन को जरूरी हिदायात भी जारी की गई खुली के चहरी में ओवर्सीस कमिशन के तमाम अराकीन ने शिरकत की ओवर्सीस कमिशन में ऑनलाइन दर्च होने वाली शिकायात पर कारवाई करते हुए कमिशन अराकीन ने फ्रीका इनके बेयानात भी रिकौर्ड किये इस मौका पर ओवर्सीस पाकिस्तानियों की कुछ जायदादों को वागुजार कराने के एहकामात भी जारी किये गए मगर इनकी कहीं शुनवाई नहीं हो पाती और जो कानूनी कारवाई का इरादा कर ले वो अदालतों और पुलिस स्टेशन के धके खाने पर मजबूर रहता है पंजाब ओवर्सीस पाकिस्तानी कमिशन मजूदा दोर में खेर मुल्की पाकिस्तानियों के लिए एक बड़ा रिलीफ साबित हो सकता है जो के खेर मुल्की सरमाया कारी में इजाफे का बाइस भी बन सकता है प्रोग्राम वारदात के लिए कैमरामेन इमरान इकबाल के साथ मुदसर नवाब लाहौर नाजरीन आपने देखा कि बैरूने मुल्क रहने वाले पाकिस्तानियों की एक बड़ी तादाद है जो कारोबार या रहाइश की नियत से यहां इन्वेस्टमेंट करती है लेकिन वो इन्वेस्टमेंट कबजा ग्रूप्स के बाइस गेर महफूज होती जा रही है ओवर्सीस पाकिस्तानियों की इमदाद के लिए बनाये जाने वाले कमिशन कैसे काम करते हैं और इनके क्या नतायज होते हैं यह जानने के लिए हमने चेर्मेन ओवर्सीस कमिशन से राब्ता किया है जी मलक जहांगेर सहाब आपके कीमती वक्त का बहुत शुक्रिया हमारे नाज़रीन को बताईएगा कि ओवर्सीस कमिशन कैसे काम करता है और अगर कोई दर्खास गुजार आपके पास आता है तो उसकी दादरसी कैसे होती है ये आवर्सिज कमिशन जो के सिर्फ और सिर्फ वो हमारे बैन भाई जो के बिरूने मुलक जाके अपना रोजगार कमा रहे हैं तो उनकी जायदातें उनकी इनवेस्मेंट या उनसे मतलका कोई भी कोई शकायत है तो वो बकैदा तोर पे एक पोर्टल आवर्सिज कमिशन पंजाब का उसके अंदर वो चाहें तो इस पोर्टल के उपर पूरी दुनिया में कहीं भी बैठे हुए हैं तो अपनी को नोटस करते हैं फिर उनको यहां बठाके उनकी बात पूरी सुनी जाती है और पूरी तरह तरह करने के बाद फिर उसके उपर फैसला किया जाता है और उसको जितने भी मैक में हैं वो रेवनियों हैं या पुलीस का मैक में क्योंकि इनसे मुतलका ज्यादातर कर दिया जाता है सर वैसे इन मुकदमात में पुलिस का रवय्या लंबी अदालती तारिख हैं और धोंस धंकी से कई कई साल तक फैसले नहीं हो पाते क्या आपके हां भी ऐसा होता है या कुछ केसिज हल हुए हैं आपके कमिशन में हमने कोई तकरीबन साड़े 500 के करीब केसीज हैं जो हमने प्लीस को कहके अफ़ीय ारें दर्जिख करवाई हैं इसके इलावा मुख्तिलिफ मैकमों जो जैसे के कॉपरेटिव मैकम record और मैकमों का कॉर लेकिन यहां पर एक अफ़ते से ज्यादा कोई भी रूपोर्ट बन की आनी है तो इसको एक अफ़ते से ज्यादा टाइम नहीं लगा सर आपके हिसाब से मौजूदा हुकूमत में कब्जा ग्रूप्स के खिलाफ की गई कारवाईयां काफी नहीं देखें उसके ओपर भी वजीर आदम पाकिस्तान उन्होंने ये खास तोर पर कब्जा ग्रूपों के खिलाफ एक पूरा महाद बनाया और पिछले तीन सालों के अंदर आप ये अगर देखें तो आपको पूरे पाकिस्तान के अंदर एक चीज नजर आई होगी जी मलिक जहांगेर सहाब आपके कीमती वक्त का बहुत शुकरिया नाजरीन आपने देखा कि हकूमत वक्त की तमाम तर काविशों के बावजूद कब्जा ग्रूप्स की कारवाईयों को काबू करना काफी मुश्किल हो गया है लेकिन हमारे वजीर आजम इस जिमन में काफी पुर्रूमीद नजर आते हैं इसी के साथ हमारे प्रोग्राम वारदात का वक्त खत्म हो चुका है लेकिन अगले वीकली क्राइम राउंड अप में आपसे एक बार फिर से मुलाकात होगी तब तक के लिए मुझे इजाज़त दीजिए लेकिन जाते जाते याद रखिए कि जुर्म तो मुझरिम करता है लेकिन उसमें सबक हम सब के लिए है अल्ला ने गेवा